हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने समझा कि Rig Vedic Period के दौरान पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन किस प्रकार का था। आज की इस वीडियो की शुरुआत करेंगे Social Life से, यानी Rig Vedic Period के दौरान Social Life किस प्रकार की थी। बेसिकली ऋग्वैदिक सोसाइटी एक पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, यानी एक ऐसी सोसाइटी जिसे मेन कंट्रोल करते थे। वैसे तो ऋग्वैदिक हिम्स में प्रजा की कामना की गई है, जिसमें लड़के और लड़की दोनों आते हैं, बट कुछ हिम्स में ज़्यादा जोर ब्रेव सन्स पर दिया गया है, जिन्हें सुवीर कहा गया है, यानी एक ऐसा पुत्र जो लड़ाई लड़ सके। Rig Vedic Period में family was the basic unit of society, और फैमिली का जो भी एल्डेस्ट मेल मेंबर होता था उसे फैमिली का हेड माना जाता था और कहा जाता था गृहपति। Rig Vedic Period में इन जनरल मोनोगोमी प्रैक्टिस होती थी, यानी एक व्यक्ति सिर्फ एक शादी कर सकता था। हालांकि राजा या फिर रॉयल फैमिलीज़ के केस में एक व्यक्ति मल्टीपल शादी भी कर सकता था, इसे पॉलीगैमी कहा जाता है, और पॉलीगैमी सिर्फ रॉयल और नोबल फैमिलीज़ में ही होती थी। इसके अलावा कम उम्र में बच्चों की शादी यानी चाइल्ड मैरिज Rig Vedic Period में नहीं हुआ करती थी। लड़कियों की शादी जनरली प्यूबर्टी की उम्र के बाद की जाती थी। प्यूबर्टी वो समय होता है जब बच्चों में एडल्टहुड के लक्षण देखने को मिलते हैं। तो चाइल्ड मैरिज Rig Vedic Period में नहीं हुआ करती थी। और अगर किसी लेडी के पति की मृत्यु हो जाए तो उसकी चिता के साथ उसकी पत्नी को भी जला देने की जो प्रथा है उसे सती प्रथा कहा जाता है, और Rig Vedic Period में सती प्रथा भी नहीं हुआ करती थी। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो Rig Vedic Period में कई मामलों में विमेन को मेन के बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिलती थी। फॉर एग्जाम्पल, मेजर सेरेमनीज़ में मेन और विमेन दोनों पार्टिसिपेट किया करते थे। पॉपुलर असेंबलीज़ को ज्वाइन करने के लिए भी मेन और विमेन दोनों को अलाउड था। और स्पिरिचुअल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ मेन और विमेन दोनों के लिए अवेलेबल थी। इनफैक्ट ऋग्वेद में कई सारे विमेन पोइट्स का नाम भी मेंशन किया गया है, जैसे अपाला, विश्ववरा, घोष और लोपामुद्रा एटसेट्रा। और इन पोइट्स ने कई सारे वर्सेस ऋग्वेद में ऐड भी किए हैं, ऐसा भी कहा गया है। और अपाला और विश्वरा के बारे में ये भी कहा गया है कि इन लोगों ने अकेले बिना किसी पुरुष की हेल्प के यज्ञ भी किए हैं। तो इससे एक बात तो क्लियर होती है कि ऋग्वैदिक लोगों की सोसाइटी एक पैट्रियार्कल सोसाइटी तो थी, मगर फिर भी ये वुमेन की रिस्पेक्ट करते थे और वुमेन की पोजीशन ऋग्वैदिक सोसाइटी में काफ़ी अच्छी थी। ये बात इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि लेटर वैदिक पीरियड में विमेन की पोजीशन लगातार डिटीरियोरेट हो रही थी, जिसे हम आगे की वीडियोस में कवर करेंगे। हालांकि मोस्टली घर का जो काम है उसकी जिम्मेदारी Rig Vedic Period में भी विमेन की थी, और ये लोग खाने में वीट, बार्ले, फ्रूट और वेजिटेबल खाया करते थे, और साथ ही मिल्क और मिल्क से बनने वाले मिल्क प्रोडक्ट्स जैसे कि घी और कर्ड भी खाते थे। और इन जनरल ये लोग काउ मिल्क पीते थे, और काउ को एक सेक्रेड एनिमल माना जाता था और काउ मीट खाना प्रोहिबिटेड था। हालांकि ये लोग दूसरे जानवरों का मीट खाते थे। इसके अलावा अपने लीजर टाइम में ये लोग dicing, chariot racing, music and dance और हॉर्स राइडिंग जैसी चीज़ें किया करते थे।
आर्यंस जब भारत में आए तो उन्हें शुरुआत से ही एक बात क्लियर थी, और वो ये कि यहाँ के नेटिव्स से वो दिखने में भिन्न है। आर्यंस का रंग गोरा है, जबकि भारत के नेटिव्स डार्क स्किन थे। इसीलिए ऋग्वेद में वर्ण का भी मेंशन किया गया है। वर्ण का मतलब होता है कलर। यहाँ के डार्क स्किन लोगों की ट्राइब्स का नाम दशाज और दस्यूज मेंशन किया। ऋग्वेद में कहा गया है कि आर्यंस ने इन लोगों को लड़ाई में हरा दिया था और उन्हें शूद्र बताया। ये जो टर्म शूद्र है, ये एक ऐसी ट्राइब के नाम से ली गई है जिसे आर्यंस ने अपने अधीन कर लिया था। इसके अलावा political organisation during Rig Vedic period को पढ़ते समय हमने देखा था कि आर्यंस में राजन्य यानी किंग होते थे, कुछ लोगों को पुरोहित माना जाता था, कुछ लोग सेनानी यानी कमांडर इन चीफ थे और बाकी के लोग थे कॉमन मैन यानी आम आदमी। तो जो लोग लड़ाई या वॉर्स में पार्टिसिपेट करते थे उन्हें क्षत्रिय कहा गया। कॉमन लोग एग्रीकल्चर या ट्रेड से रिलेटेड काम करते थे उन्हें वैश्य कहा गया। पुरोहित क्लास को ब्राह्मण कहा गया। और इस तरह towards the end of Rigvedic period society में ये फोर फोल्ड डिवीजन देखने को मिला। और ऋग्वेद के लेटर पार्ट में पुरुष का जिक्र किया गया है। पुरुष को एक सेलेस्टियल बीइंग की तरह एक्सप्लेन किया गया है और कहा गया है कि पुरुष वो है जिनकी बॉडी से ये यूनिवर्स बना है। पुरुष के माउथ से बने ब्राह्मण, आर्म्स से बने क्षत्रिय, थाइस से बने वैश्य और फीट से बने शूद्र। ऋग्वेद में इस तरह इस फोर फोल्ड सोशल डिवीजन का जिक्र किया गया है। हालांकि ये सोशल डिवीजन Rig Vedic Period में बहुत ज़्यादा रिजिड नहीं था। तो ये था Rig Vedic Period के लोगों की Social Life का डिस्क्रिप्शन। अब देखते हैं Rig Vedic Period के लोगों की economic conditions. Rigvedic Aryans mainly pastoral people थे, जिनका मेन ऑक्यूपेशन था कैटल रियरिंग। जिसके पास जितने कैटल्स होते वो उतना वेल्दी माना जाता और वेल्दी लोगों को गोमत कहा जाता था। गोमत बना है गो से, जो रिप्रेजेंट करता है कैटल को। और ऋग्वेद में गाय को अघन्य कहा गया है, जिसका मतलब होता है not to be killed. Actually Aryans की पूरी इकोनॉमी इन कैटल्स के अराउंड ही बुनी हुई थी। प्रीस्ट को अगर रिवार्ड देना हो तो उसे कैटल्स दिए जाते थे। अगर बैटल्स होते थे तो वो भी इन कैटल्स को जीतने के लिए होते थे। इसीलिए इन बैटल्स को भी गाविष्टि कहा जाता था। गाविष्टि का लिटरल मीनिंग है इन सर्च ऑफ काउज, यानी गाय की तलाश। इसके अलावा बैटल को और भी कई शब्दों से पुकारा गया है, जैसे कि गोशु, गोजीत, गोविद, गोविंदु। हर जगह यहाँ पर आपको ये गो शब्द देखने को मिलता है। इसके अलावा ऋग्वेद में लोग अपनी बेटियों को दुहित्री कहा करते थे, क्योंकि गाय का दूध निकालने का काम इनका हुआ करता था। और अपने गेस्ट को ये लोग कहते थे गोघन, जिसका मतलब होता है काउ किलर। वैसे तो ये लोग गाय को सेक्रेड मानते थे, बट अतिथि देवो भव के आधार पर ये लोग अतिथि को गाय का मीट खिलाने के लिए भी तैयार थे। अब आगे देखते हैं। जैसा कि हमने कहा कि women in general household work किया करती थी और आमतौर पर आदमी लोग कैटल रियरिंग किया करते थे, बट इसके अलावा भी कई और सारे काम थे जो ये लोग किया करते थे, जैसे कि फार्मिंग। हालांकि फार्मिंग और एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा डेवलप्ड नहीं था, बट वीट और बार्ले जैसी चीज़ ये लोग उगाया करते थे। इसके अलावा कारपेंट्री।
और क्योंकि Aryans generally cotton and woollen clothes पहना करते थे तो कुछ लोग स्पिनिंग प्रोफेशन में भी थे और ये लोग ऑर्नामेंट्स भी पहनते थे, तो इसीलिए कुछ लोग गोल्ड स्मिथ प्रोफेशन में भी थे। कुछ लोग पॉटरी में इन्वॉल्व थे तो कुछ लोग ट्रेड किया करते थे। ट्रेड जनरली बार्टर सिस्टम में हुआ करता था और Rig Vedic Period के टुवर्ड्स the end ये लोग गोल्ड कॉइन्स, जिन्हें निश कहा जाता था, उसे लार्ज ट्रांजैक्शन वाले ट्रेड में यूज़ किया करते थे। इसके अलावा आर्यंस फाइटिंग और बैटल्स में भी पार्टिसिपेट किया करते थे और मेटल वर्क में भी, खासकर कॉपर और ब्रॉन्ज मेटल वर्क में। बट ये बात ध्यान देने वाली है कि 1000 बीसी तक आर्यंस का मेन प्रोफेशन अभी भी कैटल रियरिंग ही था। तो ये थी डिटेल्स Rig Vedic Period की Economic Conditions की। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Rig Vedic Period के रिलीजन को कवर करेंगे। एंशिएंट हिस्ट्री की सभी वीडियोस की पीडीएफ आप Bookstawa App से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंडियन Polity और इंडियन हिस्ट्री को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you for watching and supporting Bookstawa.